कि दोस्तों कैसे हैं सब्स्रागत हैं सब्सक्राइब हमारी यूटिप चैनल एन एम्टी टेलर में आज हम बनाने जा रहे हैं मॉबाइल पॉकिट इसके लिए हमने एक दो इंच का कपड़ा लेकर उसका फोल्ड कर दिया है सिंटर से और एक इसके उपर रखें आधा इंच मि लगा दे रहे हैं कि बोन यह हो जागा हमारा उपर का और निचे से एक निकाल रहे इसकी लंबाई यह हम लगबघ तक रखेंगे लंबाई न चल्ड़ाई टीन इस तक यह आमारा उपर का कपड़ा होगा इसको एक सेंटर में आफ इंच करके लप सिलाई लगा लेंगे यह लप पे सिलाई लग गया हमारा यह जी नीचे का जाती एक काम करेगा हमारा और इसके उपर ऐसे रखके सिलाई लगा देंगे और दूसरे जाइट का भी पकड़के हम सिलाई कर देंगे इसको इसे यह पूरी लंबाई इसके आठ इंच के आस्वास होनी चाहिए इसको अब वरलॉक मार कमला दिया है अब इसको अटेज करेंगे पोकिट पे हैं जो हमने पोकिट पहले से कटिंग कर रखा है इसके सीधे को उपर इसको अटेज करेंगे यह उपर से सिलाई हम लगाते हुए जाएंगे और बाहर निकाल देंगे नीचे राउंड करते हुए दोस्ता आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन की घंटी को प्लेस कर दीजिए ताकि जो हम वीडियो डाले इसकी नोट टुफी किसान आपको मिलती रहे और आपको अच्छा लगा वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जर यह लग गया है हमारा अब इसनों फ्रेंट पर ले में टेच्ट करेंगे यह सीधा है सीधे में सीधे में सीधा को रखे उल्टी साइड को उपर रखेंगे वह यह से क्रोश मार्किंग लगावा इसके उपर सिलाई लगा लेंगे पाव में शिमाजिंग रखके कटिंग कर देंगे इसका नाखुन लगा के अलका सा बोन निकाल लेंगे बोन निकालने के बाद लब पे शिलाई लगा देंगे इसके शिलाई को ध्यान से लगाएंगे क्योंकि यह क्रोश है खीचेगा तो खराब दिखेगा अब नीचे का भी इसको शिलाई से अटेच कर देंगे इसके बाद हलक हलका कट लगा देंगे यहाँ पर ताकि झालने को वाद लगा देंगे यहाँ लगार रड देंगे यहाँ पर देंगे यहाँ पर क्योंकि आए अगा बाद को शिलाई यहाँ वाद र्या झालने से शिलाई आ. झाल झाल